नमस्कार, मैं हूं Anita Sharma और लेकर आई हूं बातें सेहत वेहत की। कितना वजन कम करना चाहिए? क्या वाकई आपको वजन कम करने की ज़रूरत है या आप बस भेड़ चाल में खुद को फिट दिखाने के लिए वजन कम करना चाहते हैं? अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो उसका सही तरीका क्या है? एक महीने में कितना वजन ज़्यादा से ज़्यादा आपको करना कम करना चाहिए? क्या वाकई एक महीने में 10 किलो, 12 किलो या 15 किलो वजन कम करना मुमकिन है? और अगर मुमकिन है तो ये आपकी सेहत के लिए कितना अच्छा है? ऐसे ही बहुत से सवालों को लेकर हम सीधा पहुंचे पद्मश्री Dr. Pradeep Chowbey के पास और उन्होंने हमें दिखाई सही राह। सर, सबसे पहला सवाल, बात वजन की हो रही है, जिसका असर दिखता तो शरीर पे है लेकिन वो दिमाग पे भी बहुत असर करता है। तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि आपको मेंटली जो मोटापा है वो मानसिक रूप से कैसे प्रभावित करता है?
देखिए, मोटापा का मतलब है कि वज़न ज़्यादा है और वज़न ज़्यादा का मतलब है कि आपको अपने आप अपने आप को कैसा देखते हैं मिरर में। सो इसको हम लोग सेल्फ एस्टीम कहते हैं कि आपकी सेल्फ एस्टीम कैसी है। अगर आपका फिगर अच्छा है और अगर आपका weight with in normal limits है तो you feel confident and you you have psychologically also you are confident, standing properly, talking properly. And अगर आपकी बॉडी का शेप ठीक नहीं है, वज़न ज़्यादा है, obviously your posture will change, जिस तरह से आप बात करते हैं वो चेंज होता है, जो कपड़े आप पहनते हैं, तो इसको हम सेल्फ एस्टीम कहते हैं। सो वेट का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि it reduces your self esteem, which is a bottom line, क्योंकि उसके बाद में सारी सब साइकोलॉजिकल और psychosomatic problems and psychiatric problems also to great extent starts developing over a period of time.
तो I think ऐसे ही लोगों को टारगेट करते होंगे वो स्लोगन्स जो कहते हैं कि तेज़ी से वज़न घटाइए या एक हफ्ते में 12 किलो लूज़ कीजिए या 20 किलो लूज़ कीजिए। इन स्लोगन्स को आप कैसे लेंगे? क्या ये इफ़ेक्टिव हैं? इनको फॉलो करना चाहिए? क्योंकि इनके लिए बहुत सारे डाइट प्लान्स भी होते हैं या बहुत सारे तरीके लोग बताते हैं कि वेट लूज़ कैसे करें।
ये वेट लॉस के जितने भी स्लोगन्स हैं जो हम देखते हैं, they are mostly the commercial slogans. It is to attract you towards that particular program. It's indicator, because जितना ज़्यादा वेट लॉस उनको प्रॉमिस करेंगे उतना चांसेस हैं कि आप उनको अट्रैक्ट कर सकें अपने साइड में and they can enter your program. But having said that, I think it quick weight loss is not advised. हमेशा weight loss has to be gradual in in this manner.
इसके पीछे की वजह से?
एक मेडिकल कंडीशन होती है और एक बॉडी का रिएक्शन होता है जिसको हम लोग यो यो इफेक्ट कहते हैं।
हम्म। हम्म।
सो यो यो इफेक्ट का मतलब होता है, आपने देखा होगा यो यो बॉल होती है, आप जितनी ज़ोर से मारेंगे उतनी ज़्यादा उछलेगी।
हाँ, back.
So what we have seen in weight loss programs कि अगर आपका वेट तेज़ी से आप लूज़ कर रहे हैं या क्रैश डाइटिंग कर रहे हैं, तो अगर आप 10 किलो वजन कम करते हैं तो over a period of time it will be more, मतलब 10 से ज़्यादा आएगा, 11, 12, 13, 14 किलो वापस आएगा। तो हम लोगों का सबका ये सजेशन रहता है कि अगर आप वेट लॉस का प्लानिंग कर रहे हैं तो पहली बात तो वेट लॉस स्लो होना चाहिए, ग्रेजुअल होना चाहिए, क्योंकि अगर वेट लॉस ग्रेजुअल है और स्लो है तब उसके वापस आने के चांसेस कम होते हैं।
हम्म। कम।
जितना आप ज़्यादा वेट लॉस करेंगे उतने ज़्यादा आपका वेट वापस आने के चांसेस हैं। इसको यो यो इफेक्ट कहते हैं। और हर आदमी जो who is planning weight loss must consider कि जितनी तेज़ी से उनका वेट लॉस होगा उतनी तेज़ी से वापस आएगा और ज़्यादा वापस आएगा।
तो सर वेट लॉस का फिर क्राइटेरिया क्या रहेगा? मतलब जैसे आपने बताया कि एक सही उसमें अनुपात में वेट लॉस करना चाहिए, एकदम से बहुत तेज़ी से नहीं होना चाहिए वो, तो सही क्या रहेगा अनुपात?
जनरली आई थिंक अगर हम अबाउट दो किलो अगर वेट लॉस हो रहा है करीब करीब per month per month which is reasonable और जो ठीक भी है और उसको हम ग्रेजुअली कर रहे हैं तो सडन वेट लॉस के प्रॉब्लम नहीं है।
Per month, okay. हम्म।
और अगर हम दो किलो वेट लॉस करते हैं तो चांसेस है कि हम वो दो किलो लंबे समय तक मेंटेन कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और अगर वज़न गेन भी होगा तो दो की जगह सवा दो किलोग्राम गेन होगा।
जी।
बट अगर हम दस किलो हर महीने लूज़ करेंगे तो पंद्रह किलो सोलह किलोग्राम वेट गेन होगा। सो, इसलिए दो का दो किलोग्राम पर मंथ का एवरेज अगर आपको किसी भी तरीके से कर सकते हैं which is possibly ideal condition.
हम्म। तो सर ये जो एकदम से ज़्यादा वज़न गेन हो जाता है उसके पीछे की वजह क्या होती है?
देखिए, ज़्यादा वजन गेन करने का जो कॉमनेस्ट कॉज हम लोगों ने देखा है वो binge eating.
हम्म, हम्म। Okay.
Because because sometimes there is a psychological problem, there is some stress in life और that stress is manifested by over eating and eating very frequently and eating too much.
hmm. hmm.
So that is what we call as a binge eating. And binge eating जो होती है एक मोस्ट ऑफ द केसेस में साइकोलॉजी से रिलेटेड होती है एंड एंग्जाइटी का एक सब्सटीट्यूट होता है, एंग्जाइटी को कम करने के लिए वो ज़्यादा खाते हैं और उसके कारण सडनली वेट बढ़ना शुरू हो जाता है।
हम्म।
और ये कॉमनेस्ट कॉज है। हालांकि कुछ बीमारियां भी हैं बट मैं उन बीमारियों के बारे में ज़्यादा जिक्र नहीं करना चाहता क्योंकि वो बहुत कम लोगों में होती है।
ओके। हम्म, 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 हम्म। ओके।
तो इसे कंट्रोल कैसे किया जाए? क्योंकि अगर आप कह रहे हैं कि साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट भी होता है इसमें, तो ये तो कंट्रोल किया जा सकता है, उसके कोई तरीके हों?
नहीं, नेचुरली फिर वो तो कंट्रोल तो यही है, अगर आप अपनी साइकी को और एंग्जाइटी को अंडर कंट्रोल रखेंगे दवाइयों से, मेडिसिन से, मेडि मेडिटेशन से, फिजिकल एक्टिविटी से, एक्सरसाइज से, देन नेचुरली वो एंग्जाइटी कम होगी, फिर आपकी बिंज ईटिंग नहीं होगी।
हाँ। हम्म। हम्म।
हमको रूट कॉज पे अटैक करना है, and the root cause is anxiety and depression.
hmm. hmm.
उसको रूट कॉज को हमको अटैक करना चाहिए।
अच्छा, तो अगर इस तरीके से देखा जाए तो वेट गेन के लिए जितना स्ट्रेस या एंजाइटी रिस्पॉन्सिबल है, यो-यो इफ़ेक्ट में वेट लूज़ करने के बाद जब आप दोबारा गेन करते हैं उसमें भी उतना ही रहेगा वो।
जी हाँ, कई बार क्या होता है ना कि आप किसी के कहने के हिसाब से बहुत तेज़ी से लूज़ करना शुरू कर देते हो।
लूज़ करने लगे। हम्म।
आप बिल्कुल बिंज में आप you are just starving from morning till night, you know, या आप दो दो तीन तीन चार चार घंटे जिम में स्पेंड कर रहे हैं।
hmm.
सो, मेरा ये विचार है कि इन सब चीज़ों को जो आप नॉर्मली मेंटेन नहीं कर सकते उन पर अटैम्प्ट भी नहीं करना चाहिए।
हम्म।
इट इज़ बेटर कि आपका वज़न ज़्यादा है और अगर आप सीरियस नहीं है वज़न कम करने के लिए और ग्रेजुअल प्रोसेस को अंडर सुपरविजन फॉलो नहीं करना चाहते तो अपने आप कुछ मत करिए, because weight loss has to be under guidance of the dietitians, nutritionist and also the physician.
हम्म। Okay, तो गूगल पर जाकर डाइट सर्च करना लोगों को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि वो काफ़ी तरीके से इफ़ेक्ट कर रहा है लोगों को।
या जी बिल्कुल, या क्योंकि गूगल से जो आप देखते हैं ना वो एक जनरलाइज्ड होता है, वो आपके बॉडी स्पेसिफिक के लिए नहीं होता, वो आपके बॉडी वेट के लिए नहीं होता।
हाँ। हम्म।
आपकी साइकी क्या है, आपकी अदर मेडिकल कंडीशंस क्या है, थायराइड का प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, पॉलीसिस्टिक ओवरी है, सो उन चीज़ों को भी हमको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। तो इतने हल्के में ना लें वेट लॉस को।
जी हाँ, it's a complex process और इसीलिए इतनी बड़ी बड़ी आपको देखते हैं कि वेट लॉस एक्सपर्ट्स होते हैं जो उस कॉम्प्लेक्सिटी को ध्यान में रखते हुए आपको एक ट्रीटमेंट, मतलब इसको हम लोग कहते हैं कि there should be a tailored plan.
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको अपने लिए एक टेलर्ड करना पड़ता है। जो आपकी जो ट्रीटिंग टीम है वो आपके लिए एक पर्टिकुलर प्रोग्राम को टेलर करती है जो आपके लिए बेस्ट है।
हाँ, तो नॉर्मली जो मैंने देखा है, होता ये है कि मैंने वेट लॉस करा किसी डाइटिशियन से एक चार्ट लेकर और मैंने अपने ऑफिस में किसी को बताया कि सी मैंने इतना केजी लूज़ किया, तो व्हाट दे से अच्छा मुझे भी ज़रा वो चार्ट शेयर करना, मैं भी उसे फॉलो करूँगी। तो लोग ऐसा ना करें। आप क्या सजेस्ट करेंगे जब भी किसी के माइंड में सबसे पहले ये आए कि मुझे वेट लॉस करना है या लूज़ करना है, तो आप कुछ ऐसी 5 टिप्स जो उन्हें देना चाहेंगे कि ये चीज़ें?
देखिए, मतलब ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात है कि मतलब ये तो ऐसा हो गया ना कि आप किसी के कपड़े पहन रहे हैं, उसके उसकी बॉडी की साइज़ अलग है, शेप अलग है, उसको उसका कॉम्प्लेक्शन अलग है, उसकी हाइट अलग है, उसको क्या सूट करता है क्या नहीं सूट करता, जॉब प्रोफाइल क्या है, उसके हिसाब से डिसाइड होगी ना।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो उसी तरह से अगर हमको भी जॉब प्रोफाइल के हिसाब से और बहुत सारी चीज़ें से करना है, तो जब आप डाइटिशियन के पास में या टीम के पास में जाते हैं तो वो आपके हर चीज़ों के पॉइंट्स देते हैं और there is a way to calculate it.
हम्म।
फिर उसमें आपको ये देखा जाता है कि आपकी एज कितनी है, उसके हिसाब से हमको क्या क्या दवाई, क्या क्या हम डाइट दे सकते हैं, कितना हम प्रोटीन दे सकते हैं, कितना कार्बोहाइड्रेट दे सकते हैं।
हम्म। मेडिकेशन पर ओके। हम्म।
अगर किसी को डिसलिपिडीमिया या कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़्यादा है, we can not give him और हर फैट, you know.
hmm hmm. Okay.
अगर किसी को डायबिटीज़ है तो हमको बहुत कैलकुलेट करके कार्बोहाइड्रेट देना पड़ता है।
हम्म।
प्रोट अगर किडनी में कोई प्रॉब्लम है तो फिर प्रोटीन को भी हमको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ता है।
प्रोटीन।
तो एक बिल्कुल टेलर्ड डाइट होती है। तो मेरे ख्याल से तो सबसे सिंपल सी बात यह है कि अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हैं, अगर आप डाइट प्लान कोई जाना चाहते हैं, इसलिए आप देखेंगे गूगल में कितनी सारी डाइट प्लान है।
हम्म हम्म। हम्म।
और एक फैशन है कि एक फैशन में एक डाइट प्लान आता है, कुछ समय बाद वो चला जाता है, फिर नया डाइट प्लान आ जाता है।
हाँ। हाँ।
क्योंकि this is how we keep on changing the fashion, because losing weight somehow is become a fashion now, and then you know it becomes a talk of the town कि आप ये बोलते हैं मैं एक्स डाइट फॉलो कर रही हूँ, कोई बोलता है कि मैं एक्स प्लस डाइट फॉलो कर रहा हूँ, मैं वाई डाइट फॉलो कर रहा हूँ, मैं इस डाइटिशियन की डाइट फॉलो कर रहा हूँ, तो इट इज़ नॉट ट्रू.
hmm. hmm. हम्म। हम्म हम्म।
हर हर पेशेंट के लिए, हर शख्स के लिए अलग अलग डाइट प्लान होंगे और अलग अलग तरीका होगा।
डाइट प्लान होगी।
और जो डाइटिशियन और न्यूट्रिशन होते हैं उनके अपने गेम प्लान होते हैं कि पहले हफ्ते आपको ये ऐसा करेंगे, फिर दूसरे हफ्ते इसको ऐसा चेंज करेंगे।
हम्म।
सो उनका अपना एक चेस का गेम होता है।
तो ये भी ना करें कि एक हफ्ते का प्लान लिया और उसके बाद आगे का स्किप कर दें।
हाँ हाँ हाँ, क्योंकि इसीलिए जो सबसे बड़ा सक्सेस ये है कि आप सही टीम के पास जाएं और हर हफ्ते जाएं ताकि वो आपका डाइट प्लान चेंज कर सकें अकॉर्डिंगली कर।
हम्म। हम्म। अकॉर्डिंगली। हम्म।
तो वो कोई किसी चीज़ को स्टिमुलेट करना चाहते हैं, किसी को सप्रेस करना चाहते हैं, नेक्स्ट वीक किसी को स्टिमुलेट करना चाहते हैं, बाकी चीज़ों को सप्रेस करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
और वो इस बैलेंस में ये भी चाहते हैं कि आपको बॉडी में कोई ऐसा नुकसान ना हो, आपके किसी ऑर्गन को डैमेज ना हो जो कि आपको लॉन्ग टर्म में ख़राब उसका सेहत पर असर पड़े।
ना हो। नुकसान। तो सर बच्चे बच्चे सबको गोलू मोलू चाहिए, कहते हैं अरे तुम पतले पतले बच्चे हैं क्या, इनको कुछ खिलाओ पिलाओ। बच्चों में हम वो एक आदत डाल देते हैं कि उनको चबी चबी सा रहना है, फिर एकदम से जब वो यंग होते हैं तो उन पे ये प्रेशर आता है कि अरे तुम बहुत मोटे हो, तुम्हें वेट लॉस करना चाहिए। तो वहाँ आप क्या सजेस्ट करेंगे पेरेंट्स को कि वो अपने बच्चों के वेट पे कैसे नज़र रखें कि वो ओवरवेट भी ना हो और
हाँ, देखिए बच्चों का जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम हमारा, अगर आप थोड़ा सा हिस्ट्री में जाएं तो आप रियलाइज़ करोगे कि हमारे सब we were all starving at one time, maybe sixty seventy eighty years back. You know ज़्यादातर बच्चे स्टार्व होते थे, दुबले पतले होते थे।
हम्म। हम्म।
हमको नॉर्मल लुकिंग बच्चा चाहिए जो चबी ना हो।
हम्म।
देखिए जो मिल्क उसके टाइम में लैक्टेटिंग के पीरियड में एक जो फैट होता है वो अलग होता है, बट आफ्टर लैक्टेशन स्टॉप्स, जब खाना ऊपर से शुरू करते हैं तो वो फैट मेल्ट होता है, that fat helps to melt.
जी। हम्म। hmm. हम्म।
तो that is very important observation. अगर फैट नहीं मेल्ट हुआ इसका मतलब ये है कि आप बच्चे को ओवर फीड कर रहे हैं।
ओके।
और दूसरा जो मेरा ऑब्जर्वेशन है कि पेरेंट्स और specially mother and grandmothers, you know, उनको एक ही the only way they can express their love and affection is by feeding.
Feeding.
और प्रैक्टिकल सिचुएशन ये भी है कि आजकल पेरेंट्स अगर हम अलग रहते हैं तो या तो कोई गवर्नेस है या कोई आया जिसको देख रही है, नेचुरली उसके पास भी अगर कुछ भी चीज़ होगी वो खिला देगी उसको ताकि वो बच्चा चुप हो जाए।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
तीसरी बात यह कि हमारा गिल्ट फैक्टर होता है। जब आप हस्बैंड वाइफ दोनों काम कर रहे हैं, शाम की जब वो घर पे आते हैं तो you know there is some
बच्चे ने खाया है, ठीक से नहीं खाया है।
हाँ कॉन्शियसनेस रहती है, गिल्ट फील करते हैं कि हमने बच्चे को सारे दिन नहीं किया।
हम्म। देखा नहीं। हम्म।
तो नेचुरली बच्चे को क्या करते हैं कि भैया चलो आपको मैं किसी रेस्टोरेंट में खिला लेते हैं।
हम्म।
तो ना ये नो आप अपने गिल्ट को छुपाना चाहते हैं, तो शायद उसका एक्सप्रेशन भी एक ये है कि आप कहाँ ले जाएंगे, आपको उसको मूवी थिएटर में ले नहीं जा सकते, अब गार्डन में आप ले नहीं जा सकते क्योंकि गार्डन में आपके लिए कुछ एंटरटेनमेंट नहीं है, तो आप उसको बाहर लेके जाते हैं और हाई कैलोरी फूड देते हैं, जो आप खा रहे हैं वो वही खा रहा है, तो वो वो एक तरह से वो जंक फूड की एक आदत बहुत छोटे लेवल पे पड़ जाती है।
हम्म। हाँ। अर्ली एज में। हम्म।
और जितने भी जंक फूड होते हैं जिनके कुकिंग मीडियम के हिसाब में कैलोरीज बहुत होती है, अगर वही चीज़ अगर सेम डिश अगर आप घर पे बनाएंगे तो उसकी कैलोरी कम होगी क्योंकि आप हाई क्वालिटी का कुकिंग मीडियम्स वगैरह यूज़ करते हैं।
हम्म। कम हो।
पर अगर आप बाहर लेंगे तो नेचुरली वो इतने हाई क्वालिटी का नहीं कर सकते।
हाई। हम्म।
तो सेम साइज़ अगर आप बर्गर की बात करते हैं तो घर का जो बर्गर बना हुआ है उसकी कैलोरी की वैल्यू बहुत कम होगी as compare to the same burger which you buy from outside.
हाँ। Okay. तो सर ये तो थी बातें बच्चों की, अब थोड़ा सा बुज़ुर्गों की तरफ भी चलते हैं।
जी जी।
मेरी फैमिली में भी एक बुज़ुर्ग हैं, उनको डॉक्टर ने बोला है कि आप ओवरवेट हैं, आपको थोड़ा सा वेट कम करने की ज़रूरत है। उनका कहना ये है कि मैं सिर्फ एक रोटी खाती हूँ, सुबह भी शाम को भी, हल्का फुल्का वॉक भी कर लेती हूँ। अब जॉइंट्स में पेन है, बोन्स उतनी स्ट्रांग नहीं है, तो जॉग करना या हैवी एक्सरसाइज करना उनके लिए थोड़ा टफ है। तो ऐसे लोग कैसे अपना वेट लूज़ करें?
नहीं देखिए ऐसा है कि आ, कुछ हम हमेशा सोचते हैं कि एक्सरसाइज सिर्फ जॉगिंग और उसमें होती है, कुछ ऐसी एक्सरसाइज भी होती है जिसका कि असर नॉन वेट बेयरिंग एक्सरसाइजेस होती है।
हम्म।
एक तो आप ट्रेडमिल में है तो it's weight bearing exercise you know, but there are non not weight bearing exercise also, flat exercises होती हैं which you lie flat on the ground, and there are various types of exercises, yogas, and also there is a physical exercise also.
hmm. hmm. Yoga. Hmm.
You can do weightlifting also lying down, you know, because your joints are uh, you know causing pain, तो आप joints को avoid कर सकते हैं, hip joints को, knee joints को, ankle joints को avoid कर सकते हैं।
hmm. हम्म।
उसके लिए आपको expert physiotherapist की ज़रूरत होती है।
ज़रूर। हम्म।
तो all physiotherapist they are aware कि अगर किसी की जोड़ में दर्द है या कोई जॉइंट में पेन है या कुछ है, फिर भी वो उनका वो वेट लॉस उससे कर सकते हैं।
हम्म।
दूसरा, जैसे आपने कहा कि एक रोटी खाते हैं, क्योंकि हम अनफॉर्चुनेटली हर एक आदमी का एक मापदंड बना हुआ है और वो मापदंड रोटी से रिलेटेड है।
हम्म। हम्म।
कोई ये नहीं कहता कि रोटी की साइज़ क्या है और शेप क्या है और थिकनेस क्या है।
रोटी, हाँ।
वही रोटी आपको पचास कैलोरी दे सकती है और वही रोटी अगर जो आप देखिए जो एनिमल्स को जैसे हाथी को रोटी देते हैं वो तीन किलो चार किलो की एक रोटी होती है।
हम्म। हम्म।
सो, रोटी का हम काउंट सिर्फ करते हैं।
हाँ।
दूसरी बात, हम ये नहीं काउंट करते कि रोटी के साथ क्या क्या जा रहा है।
बिल्कुल।
रोटी के साथ में दस चीज़ें जा रही हैं जिसमें कैलोरी हाई है।
हाँ, ये है।
और स्पेशली जो मैंने ऑब्जर्व किया है कि जो सबसे ज़्यादा कैलोरी हम कई बार कंज्यूम करते हैं कि इसमें कोई कैलोरी नहीं और हम सोचते हैं, वो है पापड़, वो है आपके ऑयल वाले अचार, जिनमें बहुत कैलोरीज होती है, बहुत ज़्यादा होता है और हम उसको काउंट नहीं करते।
हाँ। सोडियम। हम्म।
कई लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मीठी चीज़ों के साथ में वो चपाती खाते हैं, उसमें घी भी डाल लेते हैं।
हाँ। हम्म।
कोई लोग चपाती गुड़ के साथ में खाता है, कोई चीनी के साथ में खाता है, कोई बाकी, तो हम सिर्फ चपाती को काउंट करते हैं, विच इज़ नॉट करेक्ट, है ना।
हम्म। हम्म। कैलकुलेट करते हैं कि हाँ इतना खाया। हम्म।
हमको इन टोटल वो डाइट की कैलोरी देखना है कि ये डाइट कितनी कैलोरी की डाइट है।
हम्म।
अगेन वो डाइटिशियन ही आपको बता सकता है कि वो उसमें एक चपाती है और एक कटोरी दाल है तो इसकी इतनी कैलोरीज हुई, इसमें आप और नहीं कोई चीज़ ऐड कर सकते।
हम्म हम्म। हम्म।
अच्छा, उसके बाद में खाना खाने ख़त्म करने के बाद में उसके बाद की एक्टिविटी कोई नहीं बताता कि हम स्वीट डिश क्या खा रहे हैं।
हाँ। हम्म।
आप गुलाब जामुन खा रहे हैं, रसगुल्ला खा रहे हैं, पेड़े खा रहे हैं, आम खा रहे हैं, वो आप कैलकुलेट नहीं करते।
नहीं करते।
और तीसरी बात, फिर इन बिटवीन जो दो डाइट, लंच और डिनर है, उसके बीच में आप क्या क्या चीज़ खा रहे हैं, इन बिटवीन जो भी ईटिंग्स हैं, you know निक नैक्स जो आप खा रहे हैं, उसके आप कैलोरी कभी नहीं कैलकुलेट करते।
ले रहे हैं और हाँ।
सो, कई चीज़ों में मैंने देखा है प्रैक्टिकली अगर आप देखेंगे कि एवरीबडी टॉक्स अबाउट मैं सिर्फ एक रोटी खाता हूँ।
रोटी। हाँ। तो सर लास्ट क्वेश्चन है, क्या ऐसे तरीके हैं जो वज़न कम करने की गारंटी देते हैं?
देखिए, वजन कम करना है कि गारंटी कोई नहीं दे सकता, क्योंकि इट इज़ नेचर.
हम्म।
आपकी बॉडी में क्या जीन्स हैं, आपकी बॉडी का मेटाबॉलिक रेट क्या है, आपकी body how it reacts to different types of food.
हम्म। Hmm.
So there is no guarantee.
Hmm.
But yes, जैसे हम अपने बच्चे को स्कूल में uh, भर्ती करते हैं तो आप ये गारंटी नहीं कर सकते कि बच्चा पास होएगा।
जी। हाँ।
अच्छे से अच्छा टीचर होगा, अच्छे से अच्छा स्कूल होगा, उसमें भी बच्चे फेल होते हैं और उसमें भी बच्चे ब्राइट बन के बनते हैं। तो एक बहुत अलग अलग चीज़ों का कॉम्बिनेशन है।
हम्म।
आपकी जेनेटिक कोडिंग किस टाइप की है, आप कैसे प्रोटीन और फैट और कार्बोहाइड्रेट को आपकी बॉडी कैसे हैंडल करती है, कितनी फिजिकल एक्टिविटी करती है, और फिजिकल एक्टिविटी भी डिपेंड करता है क्योंकि बीएमआर कितना है, बॉडी मेटाबॉलिक रेट कितना है। तो एक आदमी एक घंटा एक्सरसाइज करके एक्स एक्स कैलोरी बर्न करेगा, दूसरा एक घंटा एक्सरसाइज करेगा फिर भी उसकी एक्स माइनस कैलोरी बर्न होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
सपोज किसी की सौ कैलोरी बर्न हो रही है तो किसी की एक घंटे एक्सरसाइज के बाद में पचास कैलोरी बर्न होगी। हर एक का अलग अलग बीएमआर अलग होगा।
सर एक क्वेश्चन और निकला है, बीएमआर क्या खुद से पता लगाया जा सकता है या उसके लिए किसी एक्सपर्ट की हेल्प की ज़रूरत है?
नहीं, बीएमआर का body metabolic rate, I think we should not confuse with BMI.
हम्म। हाँ, बीएमआई वेट का हो गया,
तो बीएमआई जो है बॉडी मास इंडेक्स है, उसमें क्या है आपकी height, weight in kilograms divided by height in square metre.
मास इंडेक्स। हम्म। हम्म।
अब तो बहुत सारे आप गूगल करेंगे तो आप अपना हाइट और वेट डालेंगे तो B M I B M I आ जाएगा।
हम्म। हम्म।
पर बी एम आर के लिए आपको एक किसी एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ेगी हु विल कैलकुलेट.
एक्सपर्ट की ज़रूरत।
बट ये ज़रूर देखा गया है कि समय के साथ में जैसे जैसे आप एक्सरसाइज करते जाएंगे आप अपने बॉडी मेटाबॉलिक रेट बढ़ा सकते हैं, तो उतनी एक्सरसाइज में आप ज़्यादा कैलोरीज बर्न कर सकते हैं, but it happens over a period of time.
बढ़ा सकते हैं। हम्म। तो ये थे Dr. Pradeep Chowbey, जिन्होंने हमें ये बताया कि बिना स्ट्रेस लिए आप कैसे अपना वेट लूज़ कर सकते हैं, वो भी सही तरीके से, सही डाइट लेकर और किसी एक्सपर्ट की निगरानी में रहते हुए।